चलिए, यस सर क्लियर। आज कौन से नंबर की क्लास है? आज है सेकंड नंबर की क्लास, जीरो टू क्लास। पहली क्लास में हमने बेसिक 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 चीजें की थी। आज इसकी दूसरी क्लास सेकंड क्लास है। सर हम क्या सीख रहे हैं? चैप्टर का नाम है that is leverage. अब leverage में कितने पार्ट इस होते हैं हमारे? leverage के अंदर देखा जाए तो तीन पार्ट में डिवाइड है। पहला पार्ट है हमारा operating leverage, फिर है हमारा फाइनेंसिंग leverage, फिर है हमारा combined leverage. operating leverage का क्या फॉर्मूला बताया था हमने? ईबीआईटी अपॉन में कंट्रीब्यूशन। और फाइनेंसिंग leverage का क्या है? ईबीआईटी अपॉन में ईपीएस। और combined leverage का क्या है? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईपीएस कह लो या ईबीटी कह लो, बात एक ही है। ये तीनों फॉर्मूले थे। अब चलिए हम इससे आगे बढ़ेंगे। कुछ फॉर्मूले, प्रॉफिट्स, ये चीजें देखा था, रिटेन अर्निंग क्या होता है, बेसिक बेसिक चीजें देखी थी। इसके बाद हमने फॉर्मूले याद करने की जरूरत ना पड़े, कुछ कॉन्सेप्ट भी सीखे थे। आगे हम बढ़ जाते हैं एक सवाल, और इसका मैंने आपको होमवर्क दिया था। अब आंसर मैं लिख देता हूं यहाँ आपके सामने अभी फटाफट से कैलकुलेट करके, ताकि आपको होमवर्क का आंसर पता चल जाए। इसका आंसर क्या आया बताओ?
One point three
1.36। इसका
one point two six six
और इसका
one point seven one six
716। इसका क्या है आंसर?
one point
1.2, इसका 1, इसका 2 3।
three one one point two three three
अब पॉइंट में कुछ डिफरेंस आ सकता है, 2 3 की जगह 2 4 आ सकता है या सिर्फ आपका 2 आ सकता है। आप चेक करिए क्या आप सभी स्टूडेंट का भी आंसर कुछ ऐसा ही था। तो हम अगले सवाल पे चलेंगे। अब फटाफट से चेक करके एक बार फटाफट से बता दीजिए। यस सर, रोनित का कहना है सर यस सर। बाकी बच्चे भी बताइए भाई, जो बच्चे, और हाँ जिन बच्चों की आज फर्स्ट क्लास है उन बच्चों को कहूँगा आप, वैसे तो आज वाली क्लास भी आपको समझ में आ जाएगी, इतनी मुश्किल चैप्टर नहीं है, लेकिन जरूर से पिछली क्लास भी आपको देख लेना है। ये दूसरी क्लास है। यस सर, चलिए आगे क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। हमने चीजों को तो देख लिया, चीजों को समझ लिया। मैंने बोला थ्योरी मैं आपको थोड़ा सा बाद में बताना चाहूंगा, थोड़े से मैं प्रैक्टिकल कर दूं। अब आइए इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, बाकी होने नहीं देंगे।
क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले, क्या कहता है? एक फर्म है जिसकी सेल्स है दस लाख रुपए और उसी फर्म की वेरिएबल कॉस्ट है सात लाख रुपए और फिक्स कॉस्ट है दो लाख रुपए। तो वैसे ईबीआईटी आपको दिख रहा है यहाँ पे तो। डेट है उसका पाँच लाख और उसके ऊपर इंटरेस्ट है, तो यहाँ पे इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। What are the operating and financial and combined leverage. तो यहाँ तक तो ये बच्चों वाला खेल है, आपको यहाँ पे तीन चार साल का डेटा भी नहीं, एक साल का करना है। तो चलिए जहाँ तक बोला है वो तो बना ले पहले हम। ये लीजिए, आ जाइए, आइए अमाउंट पर्टिकुलर। अब हम सबसे पहले क्या लेते हैं सर, सेल्स लेते हैं। सेल्स कितने का है, दस लाख। फिर क्या माइनस करोगे, वीसी। मैं थोड़े शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं यहाँ पे, सात लाख। फिर निकल के जो रिजल्ट आएगा क्या बोला था, कंट्रीब्यूशन, और कंट्रीब्यूशन कितने, तीन लाख। फिर माइनस क्या करेंगे, फिक्स कॉस्ट, क्या निकल के आएगा कितने, दो लाख। तो ये आ गया हमारा क्या, E B I T आ गया। कितना आ गया, एक लाख। बोला भैया तीनों चीजें leverages बताओ, तो हमें क्या इंटरेस्ट पे तो लेना ही भूल ही गया। तो आप जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ कौन बच्चा बताएगा इंटरेस्ट कितना है, इंटरेस्ट कितने आएंगे कमेंट में बताओ, मैं इंतजार कर रहा हूं। इंटरेस्ट बता दो जल्दी जल्दी कमेंट में, जल्दी जल्दी बता दो भाई साहब। इंटरेस्ट दस हजार बता दिया, अब दस हजार कैसे बताए एक बार हम भी देखें क्या। पांच लाख के ऊपर दस परसेंट ऐसे निकालना है। तो भैया आपका जवाब आ गया, कुछ बच्चों ने जिसने दस हजार दिया गलत, सभी दस दे रहे हैं, मैं ही गलत हूं क्या? दस हजार कैसे निकाल रहे हैं समझ, शायद सेल्स पे तो नहीं निकाल रहे है।
एक लाख पे लगा रहे हो ई बी I T.
नहीं जी नहीं, देखो समझो इंटरेस्ट निकलता है लोन पे, पचास हजार होगा देख लो, तो कोई बात नहीं गलत हो गया क्या दिक्कत है, पहली बार पता चल गया। लेकिन हाँ दूसरी बार तो गलत बिल्कुल नहीं होना चाहिए। पहली बार पता चला आपको, जिसको नहीं पता चला वो पूछ लो कमेंट में, और जिसको पता चल गया अच्छी बात है। ठीक है, क्या आएगा पचास हजार। तो मैंने यहाँ पे लेस कर दिया इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पचास हजार, तो रिजल्ट आया हमारा बच के पचास हजार। ये आ गया, that is called EBT. ठीक है, अब तीनों निकाल लेते हैं। डीओएल, डीओएल मतलब डिग्री ऑफ operating leverage, तो contribution divided by EBIT। Formula आप ऐसे लिख देंगे ना यहाँ तो बेटर रहेगा, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। तो ये आ गया भाई साहब तीन लाख डिवाइडेड बाय एक लाख, तीन बहुत ज्यादा है, तीन लाख। इसके बाद डीएफएल क्या होगा, EBIT divided by EBT, तो ये पांच दो, और सर डीसीएल क्या आ जाएगा, दोनों को गुणा कर दो, छह आएगा। ठीक है ना, डीसीएल क्या आ जाएगा हमारा, छह आ जाएगा। यहां तक हम क्वेश्चन को कर चुके हैं, जो जवाब पूछा था यहां तक दे चुके हैं। यहां तक किसी स्टूडेंट को डाउट तो बता दीजिए आप। आगे बढ़ जाएं। कहता है if firm want to double its earning, oh my god, इसको पहले हम लॉन्ग मेथड से करेंगे फिर हम शॉर्टकट पे भी जाएंगे। बोलता है अर्निंग क्या कर दे, और कौन सी earning, double earning before interest यानी ईबीआईटी। कहना चाहता है कि भैया अगर इसकी ईबीआईटी क्या हो जाए डबल, डबल तो ऐसे ही होगा ना, एक से क्या हो जाए। तो चलिए आपके सहूलियत के लिए एक कॉलम साइड में बना लेते हैं और क्या कहना चाह रहा है ये उसके ऊपर थोड़ा हम देखते हैं। हालांकि ये बहुत शॉर्टकट तरीके से भी निकल जाता है, लेकिन हम ये शॉर्टकट पे अभी नहीं, पहले हम समझेंगे क्या कह रहा है और बिल्कुल डिटेल में जाएंगे। कहता है if firm का क्या हो जाए, अर्निंग डबल हो जाए, interest before tax EBIT, how much sales would be need to be percentage basis increase, यानी हमारा सेल्स कितने परसेंट बढ़ जाएगा। क्वेश्चन पहले समझ में आया क्या पूछ रहा है ये? बोलता है मैं क्या कर दूं ईबीआईटी डबल, तो सेल्स क्या होना चाहिए, कितने परसेंट बढ़ जाएगा। तो आप स-, मुझे एक बात बताइए अच्छे से कि यहाँ फिक्स कॉस्ट कितना होगा अगर ईबीआईटी डबल होगा तो? वो तो दो ही लाख रहेगा, इससे तो एग्री करते हैं, क्योंकि आपके ईबीआईटी डबल करो कुछ करो दो लाख तो दो लाख ही रहेगा। तो आप बताइए कंट्रीब्यूशन क्या निकाल सकते हैं यहाँ पे, ये ईबीआईटी और फिक्स कॉस्ट, तो ये कितना होगा, चार लाख। सभी स्टूडेंट को क्या ये बात पता है कि चार लाख कंट्रीब्यूशन है, पता चल गया। अब बात करते हैं वेरिएबल कॉस्ट का, हमेशा याद रखिएगा वेरिएबल कॉस्ट का जो परसेंटेज हमारा किसी लेवल पे होता है हर लेवल पे वही चलता है। तो अगर इस लेवल पे मैं पूछूं ना कि बताओ वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज क्या है, तो आप सिंपल सा बताओगे सर सात लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू में हंड्रेड, यानी सत्तर परसेंट हमारा वेरिएबल। वैसे तो जनरली आपको दिख रहा है, लेकिन मैं करके भी दिखा दूं, कोई बच्चा फॉर्मूला जानना चाहता है और अपने रजिस्टर में नोट करना चाहता है तो मैं वीसी डिवाइडेड बाय सेल्स इंटू में हंड्रेड, यानी वेरिएबल कॉस्ट कितने परसेंट के बराबर है? सत्तर परसेंट। और ये एक बात ध्यान रखिए, यहाँ तक समझ में आया? अब एक चीज याद रखिएगा, हमेशा hundred is equal to variable cost का परसेंटेज प्लस में कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज होता है, इस बात को ध्यान रखना है आपको, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट और कंट्रीब्यूशन को जोड़ो तो क्या बनेगा? सेल ही तो बनेगा, क्योंकि वेरिएबल कंट्रीब्यूशन क्या होता है? फिक्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट, और तीनों को लाइन से अगर देखें तो यही तो बनता है, वेरिएबल फिक्स प्रॉफिट। और फिक्स और प्रॉफिट को मैंने क्या नाम दे दिया? कंट्रीब्यूशन और वेरिएबल, तो, तो सेल ही बनेगा, और सेल हमेशा हंड्रेड लेट करा जाता है। तो अगर मैं आपसे पूछूँ, अगर आपको इतनी सी बात समझ में आ गई तो मुझे फटाफट से जवाब देना कि कंट्रीब्यूशन का क्या परसेंटेज होगा। अगर आपसे मैं पूछूँ, अगर मेरा वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज निकाल लिया है हमने, कितने परसेंट, मैं लॉन्ग मेथड चल रहा हूँ, शॉर्टकट पे आएँगे। अगर वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज निकाल लिया है कितना है? सत्तर परसेंट, तो बताओ कंट्रीब्यूशन का क्या परसेंटेज होगा। फटाफट कमेंट में जवाब दो, कंट्रीब्यूशन का क्या परसेंटेज होगा। तो कंट्रीब्यूशन का सर बहुत सिंपल से जवाब दे दिया हमने, तो सेवेंटी, तो कितने परसेंट हो गया? थर्टी परसेंट हो गया ना, राइट। तो इसका मतलब सर जो ये चार लाख है ये थर्टी परसेंट के बराबर है, क्योंकि कंट्रीब्यूशन परसेंटेज क्या है हमारा थर्टी। अगर कंट्रीब्यूशन थर्टी परसेंट है, कंट्रीब्यूशन दे रखा हो तो हम हंड्रेड परसेंट वैल्यू निकाल सकते हैं। और सेल कितने परसेंट के बराबर होता है? हंड्रेड। तो जल्दी जल्दी कमेंट में बता दीजिए आप, अगर आपको कंट्रीब्यूशन पता है और कंट्रीब्यूशन का अगर अमाउंट पता है, कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पता है, तो क्या आप हंड्रेड परसेंट वैल्यू निकाल सकते हैं? अगर मैं बोलता हूं कि मेरा दस रुपए है और वो दस रुपए है दस परसेंट के बराबर, तो वैल्यू कितनी रही होगी टोटल? तो आप फटाफट से देख लेंगे, सौ का दस परसेंट ही तो दस आएगा, सौ रुपए आपने बता दिया। जैसे कि यहाँ पे बताइए मेरे सेल की वैल्यू कैसे निकलेगी, कोई बता सकता है? जल्दी जल्दी बता दीजिए कमेंट में, कोई बता सकता है? जल्दी जल्दी बताइए। दिया ने, रौनक ने थर्टी परसेंट दिया। मुझे अब जानना है कि आप सेल्स बताइए मुझे डायरेक्ट, मुझे सेल्स बताइए, मैं ये जानना चाहता हूं,
चालीस चार लाख मल्टीप्लाई हंड्रेड अपॉन में थर्टी।
बताइए कितना आता है। तो मैंने सर आपसे पूछा क्या सेल्स, तो सेल्स पूछ रहे हो सर, वेरी सिंपल, सेल्स होगा कंट्रीब्यूशन दे रखा है इनटू में हंड्रेड और डिवाइडेड बाय परसेंटेज जो भी था कंट्रीब्यूशन का, सेल्स आ जाएगा। अगर बोलो चलो वीसी बताओ, वेरी सिंपल, कंट्रीब्यूशन दे रखा है इनटू में हंड्रेड और divided by percentage of VC रख दो आप, तो सिंपल ऐसे निकाला जा सकता है। आप देखिएगा, इसके ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो कंट्रीब्यूशन था चार लाख इनटू में हंड्रेड, अगर सेल्स डायरेक्ट जानना है, और डिवाइडेड बाय कितने, थर्टी परसेंट, तो थर्टी रख दो, थर्टी के बजाय आप थर्टी रख दो, चलो कितना आ गया, तेरह लाख ऐसे ऐसे ना पॉइंट छोड़ देते हैं, तो तेरह लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए लगभग आ गया है।
Point
अरे भाई बच्चों का कमेंट, हाँ रौनक ने जवाब दे दिया। अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट पूछता तो क्या होता सर, चार लाख इंटू में hundred divided by variable cost का परसेंटेज बताओ भैया क्या है वेरिएबल कॉस्ट का, नहीं सॉरी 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 ऊपर हंड्रेड नहीं आएगा, मेरी गलती हो गई, हंड्रेड तो सेल्स होता है ना, ऊपर आएगा सत्तर और डिवाइडेड बाय तीस, हंड्रेड नहीं, जो परसेंटेज आप समझाते हैं इसको, रुको देखो जितने परसेंट चाहिए मल्टीप्लाई करो।
five seven
अब आपको वेरिएबल कॉस्ट चाहिए तो वेरिएबल कॉस्ट कितने परसेंट है, सत्तर, तो सत्तर से मल्टीप्लाई करो। आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए हंड्रेड परसेंट सेल्स, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो और डिवाइडेड बाय वीसी का, जो भी वीसी का परसेंटेज लिख दिया मैंने, तो कंट्री का परसेंटेज, परसेंटेज ऑफ
three
कंट्री का जो भी है तीस होगा, ये तीस, थर्टी था ना, तो ये कितने आ जाएंगे,
one seven one four two eight
तो ये लगभग लगभग पता नहीं क्या nine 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 three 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 ये आ गया, ठीक है। अब हम अगर आप यहां तक समझ चुके हो तो मैं ऊपर भी जा सकता हूं। आपने बताया सर ये आएगा one three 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 three, कितने बार थ्री, दस में छः बार होता है ना, छः बार थ्री, चार पाँच छः हो गया। तो सर ये कितना है, नाइन एक दो तीन चार पाँच। अब इसमें से इसको माइनस करके देखो क्या चार लाख बन रहे हैं। यानी हमने इसने सिर्फ मुझे बोला कि ईबीआईटी डबल करो और उसकी मदद से हम सीढ़ी बनाते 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 हमने पूरी इनकम स्टेटमेंट बना डाली यहाँ पे, ठीक है। अब मेरे से क्या पूछ रहा है सवाल के बताओ सेल में कितने परसेंट बढ़ोतरी हुई है, तो ये न्यू वाला है ना हमारा, तो सेल कितने परसेंट बढ़ा है, तो परसेंटेज सेल्स निकालने के लिए अगर मैं आपसे बोलूँ ना तो बहुत सिंपल सी चीज है, कैसे निकालोगे, मैं भी लॉन्ग बता रहा हूं समझाने के लिए, शॉर्टकट पे आऊंगा। परसेंटेज अगर आपको सेल्स निकालना हो ना तो क्या निकालोगे, चेंज इन, आपने कभी ना कभी लाइफ में, अब वैसा नहीं किया तो अब कर लोगे, इंडेक्स नंबर किया होगा उसमें, या फिर आपने कभी ना कभी परसेंटेज निकाला होगा, आपने किसका आ, कौन सा चैप्टर था, ट्वेल्थ के अंदर था आपका एक चैप्टर जिसके अंदर दोनों के बीच का डिफरेंस निकाल के परसेंटेज, कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट। तो हम क्या करते थे कि change in sales divided by base year, base amount. तो सर चेंज इन सेल्स कितना है, थ्री थ्री तीन चार पांच पांच, नहीं तीन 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 लाख तैंतीस हजार होगा ना, छह, और बेस क्या है दस लाख है,
multiply hundred thirty point three three.
मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो परसेंटेज। तो 33.33 परसेंटेज आपका सेल्स में चेंज आएगा। तो पहला क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन का आंसर हमारा ये आ गया 33.33 हमारा परसेंटेज क्या हो गया, चेंज आ गया। पहले यहां तक बताइए कोई दिक्कत, यहां तक बताइए कोई दिक्कत। जो पूछा था दूसरा क्वेश्चन मैंने निकाल दिया, इसको हम शॉर्टकट पे बाद में जाएंगे। पहले आप यहां तक बता दीजिए कोई डाउट, इसको थोड़ा स्मॉल कर देते हैं। यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए, यहां तक डाउट है फिर हम शॉर्टकट पे जाएंगे। चलिए अब इसका एक शॉर्टकट फॉर्मूला और ऐड कर लें। मैं चाहता हूं फॉर्मूला एक जगह आप लिख लेंगे, मैं लास्ट में आपको दूंगा, और जो ऑफलाइन वाले ना आप बनाना, जैसे फॉर्मूला है ना तो फॉर्मूला एक जगह लिखना। तो percentage change, change in sales is equal to percentage change in EBIT divided by हमारा ये सारा का सारा ईबीआईटी जो बोल रहा है ना वो कनेक्शन ऊपर से ही है, तो EBIT connection basically operating leverage से होता है, तो divided by DOL, divided by क्या बन गया, क्योंकि ये जो डबल होगा तो इससे इंपैक्ट हमारा नीचे एफएल पे तो पड़ेगा नहीं, ये सिर्फ डीएल, डीओएल का ही इंपैक्ट लेगा ये operating leverage. अब मजे की बात देखो, हमारा सेल्स तो डबल नहीं हुआ लेकिन प्रॉफिट क्या हो गया, डबल हो गया। तो एक यहां पे भी आप एक तरीके से समझ रहे होगे कि कितना मतलब कि हम प्रॉफिट को डबल करने के लिए हमें सेल्स की डबल करने की आवश्यकता ही नहीं है। तो ये टूल्स ऐसे हैं कि आप इस फॉर्मूले को लगाओगे और बोलोगे भैया सेल्स ज्यादा मत बढ़ा, सेल्स सिर्फ 3 लाख 4 लाख रुपए बढ़ा दे, तेरा प्रॉफिट क्या हो जाएगा, क्योंकि जब आपका फिक्स कॉस्ट रिकवर हो जाता है ना तो उसके बाद आपको दो लाख रिकवरी की टेंशन नहीं है, वो तो पहले हो गया रिकवर। इसके बाद तो आपको सिर्फ variable cost, sales minus variable cost is equal to profit होगा वो। अगर आपने फिक्स कॉस्ट रिकवर कर लिया, मान लेते हैं कि आपका एक यूनिट था और दो रुपए का फिक्स कॉस्ट था, तो आप क्या करते थे, और छह रुपए का आपका क्या था, वेरिएबल कॉस्ट था, तो और दो रुपए महीने भर का था, तो आपने क्या करा, दस में से छह भी माइनस करा और दो भी, तब आपका दो प्रॉफिट बचा। ठीक है, समझ रहे हो। अब अगली बार जब सेल्स करोगे तो दो तो रिकवर करना ही नहीं है, वो तो कर चुके फिक्स कॉस्ट रिकवर, तो अब आप दस में से सीधा क्या माइनस करोगे, छह, तो अगली बार दस रुपए के सेल में चार रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। तो क्योंकि फिक्स कॉस्ट रिकवर हो चुका है तो इसलिए हमारा प्रॉफिट बड़ी तेजी से स्पीडली हमारा बढ़ता है। तो यहाँ पे बढ़ गया। वीसी और सेल्स दोबारा बता दो, वीसी और सेल्स, अच्छा वेरिएबल कॉस्ट और सेल्स कैसे आया। वीसी और सेल्स के लिए मैंने पीछे लिखा है फॉर्मूला कि अगर आपको सेल्स निकालना हो और अगर आपको कंट्रीब्यूशन पता चल जाए, अगर आप पता चल जाता है किस टर्म्स में, अमाउंट में, तो यहाँ परसेंटेज रख देना कंट्रीब्यूशन का, और सेल्स चाहिए तो हंड्रेड रखना, जैसे कि मैंने हंड्रेड रखा है। और अगर वेरिएबल कॉस्ट चाहिए, अब सिंपल सी बात है ना, अब मैंने बोला दस रुपए is equal to दस परसेंट है, तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, तो आप क्या करोगे, दस इंटू में सौ डिवाइडेड बाय दस, तो ये आ गया ना हंड्रेड। ये तो आपका इक्वेशन इस तरीके से है। और कंट्रीब्यूशन का निकालने के लिए क्या करा हमने कि भाई इनटू में जो परसेंटेज वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज, मैंने यहाँ पे सत्तर लिख दिया, इसके जगह पे लिख देता हूं मैं वीसी का परसेंटेज, और इसके जगह पे मैं लिख देता हूं चलो सेल्स का परसेंटेज। अब तो सही रहेगा। आपको सेल्स का परसेंटेज तो पता ही, मैंने बोला सेल्स हमेशा कितना मानना है आपको हंड्रेड, और, और वेरिएबल कॉस्ट आपने निकाल लिया था उसके हिसाब से हो जाएगा। और रही बात आपको शॉर्टकट फॉर्मूला, तो मैं बार बार हमेशा इसी हिसाब से फॉर्मूला बनाता जाऊंगा। हाँ, लेकिन अगर वो कहता है ईबीआईटी को डबल कर रहे हैं, ईबीआईटी नहीं ईबीटी को डबल कर रहे हैं, तो ये फॉर्मूला कामयाब नहीं था, ये फॉर्मूला बदल जाएगा। ये तभी कामयाब होगा जब आपका क्या डबल किया जाएगा, ईबीआईटी और सेल्स का आपसे पूछा जाए, तब ये फॉर्मूला आपका कामयाब है। क्लियर है यहां तक? ठीक है, तो फॉर्मूला एक साथ बनाएंगे इस बार, एक ही साथ लिखेंगे सारे फॉर्मूले को। चलिए अगले सवाल पे किसी बच्चे को इसमें डाउट, आप इसको सॉल्व करके भी दिखा दो सर, आपने लिख दिया बस, चलो सॉल्व कर देते हैं। आप बताओ डबल का मतलब कितने परसेंट चेंज हुआ, हंड्रेड, और डिवाइड कितना करना है, तीन, तो हंड्रेड डिवाइडेड बाय तीन कितना होता है, तो देखोगे thirty three point three three three, वही परसेंटेज आपका आ गया, क्योंकि ऊपर भी परसेंटेज के टर्म्स में और नीचे भी काइंड ऑफ परसेंटेज है, तो इसलिए।